नमस्कार मैं कुमार बिनोद और आप देखरें मेरे साथ ये हिंदुस्तान की बात है ये हिंदुस्तान की बात है में क्या है कुछ खास वो हम आपको बताएंगे बरसात आने पर मेढ़क टर टर की आवाजें करता है ठीक उसी प्रकार से चुनाव आने के बाद चुनाव आते ही हर पार्टी के निता जनता के बीच में जाकर उन्हें गुमराह करने का काम करते हैं और एक ऐसा ही मामला उत्तरप्रदेश की जनपत फरुखाबास से आया है आईए जीरो ग्राउंड से पहले हम आपको ये रिपोर्ट दिखा दें भाजपविधायक का अजीबो गरीब बयान सामने आया है अमरितपुर से भाजपविधायक सुसिल साक ने ये बड़ा बयान दिया है जनता की यादास्त को कमजोर बताया है जन्ता को याद दिलाने के लिए एक बहुत बड़ा कारिकरम रखा गया है विधानसवा पंचायत परतिनी दी का समेरन रखा गया है ऐसे कारिकरमों के माध्यम से गरीबों को दी जाती है योजनाओं की जानकारी इस वक्त की बड़ी और एहम ख़बर अमरित्पुर से भात्रविधायक सुसिल साके ने एक बड़ा बयान दिया है जन्ता की यादास्त को कमजोर बताया है और भी क्या खुश कहा है आईए जल्दी से पहले हम आपको ये रिपोर्ट दिखा दें पार्टि जो गरीबों के लिए काम किये गए हैं जाहें जैस का कनेक्शन हो चाहें प्रधानमंतरी आवास हो चाहें सोचाले हो इसको दुवारा सबको इस्वर्ती कराएं याद दिलाएं और भारती जनता पार्टी की दुवारा सरकार बनें विधान सवा अमरत्पुर में लोग सवा के चुनाओं में एक लाग दस हजार वोड मिला था अगले चुनाओं में हमारी अपेच्छा है कि एक लाग पच्चीस हजार वोड अम्रत्पुर विधान सवा के पार्टी को मिले उसमें उन सबसे सहीयोग मांगा गया कहीं कहीं एक चीछ और सामने निकल के आई कि 2022 के चुनाओं को लेकर भाति जंता पार्टी जितनी मेंनत किये तमाम लोगों उने उसका जितनी योजनाय चाहें केंद क्यों या राज पाइदा उठाया तो कहीं क्या आपको लगता है कि हमारी योजना तक नहीं पहुंची है लेकिन जंता की यादास्त बहुत कमजोर होती है हम केवल उनको याद दिला रहे हैं कि यह भाति जंता पार्टी के प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी और योगी जी के कारण संभव हुआ है और इसलिए हम तो आशस्त हैं योगी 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 खासकर मोदी जी के नाम पर बोट मिल ला है यह आम जनता है